नमस्ते फ्रेंड्स, मैं प्रियंका, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ Dry Fish की receipe, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और इसे बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। कई लोगों की इसे receipe नहीं पता होती है, इसे परफेक्ट तरीके से कैसे बनाया जाता है। तो आज मैं आपको वो सारे टिप्स एंड ट्रिक्स दिए दूँगी फ्रेंड्स, जिससे आप आसानी से इसे घर पर बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है 100 ग्राम Dry Fish. आप देख सकते हैं इस तरीके से होती है Dry Fish और ये बहुत अच्छे से सूखी हुई है। ये देख सकते हैं मैंने तोड़ा, एकदम फट से टूटा है ना। ये देखिए बहुत अच्छी क्वालिटी की ये Dry Fish है। मतलब जितनी ज़्यादा सूखी हुई होती है ना उतनी अच्छी इसकी क्वालिटी होती है। मतलब ज़्यादा सूखी हुई है तो ये ज़्यादा दिन तक इसकी लाइफ होती है, ये है बस कारण। और यहाँ पे हमने ले लिया है Dry Fish. तो चलिए इसे कैसे बनाया जाता है देख लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक गंजी में पानी ले लिया है और उसमें हम डाल दिए हैं दो बड़े गिलास पानी। पानी पे बहुत अच्छे से उबाल लगा लेना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत अच्छे से पानी जो है हमारी उबल चुकी है। तो हमने अपने सारे Dry Fish को जो है ऐड कर दिया पानी में और हमें इसे अच्छे से मीडियम टू हाई फ्लेम पे अच्छे से उबाल लगाएंगे दो से तीन मिनट के लिए, है ना। तो बीच बीच में जब ये ज़्यादा पानी जो है बाहर निकलने की कोशिश करे तो गैस की जो फ्लेम है ना वो लो कर दें, फिर से हाई करें। तो ऐसे हाई लो फ्लेम पे इसे अच्छे से दो से तीन मिनट तक मैंने उबाला है। और आप देख सकते हैं, ये देखिए पानी की कलर भी चेंज हो गई है और हमारी जो fish है ना वो भी थोड़ी थोड़ी सी मतलब सॉफ्ट होने लगी है। तो ये बहुत अच्छे से क्लीन होती है। तो आप जब भी बनाएं Dry Fish इसी तरीके से क्लीन करके बनाएं, है ना, बहुत ही स्वादिष्ट बनती है अगर आप इस तरीके से क्लीन करके बनाते हैं तो। गर्म पानी में ज़रूर इस तरीके से दो से चार मिनट तक उबाल लें। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे दूसरे अलग प्लेट पर निकाल लेंगे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पर प्लेट मतलब जो करछी होती है ना, झारा बोलते हैं जिसे, उसी झारे से हम इस तरीके से पानी उसका जो एक्स्ट्रा है वो हम निथारते हुए हम दूसरे प्लेट पर निकाल रहे हैं। ये fish की receipe मतलब Dry Fish की receipe बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है। आप एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। और ये अलग-अलग प्रकार की जो fish होती है तो अलग-अलग प्रकार की हमारे पास Dry Fish मिल जाती है आसानी से, मार्केट में ये उपलब्ध होती है। ये देखिए मैंने सारे fish को जो है निकाल लिया है इस तरीके से प्लेट पे। अब हम इसे इधर साइड रख लेते हैं और इधर हम ले लेते हैं एक कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। आप जब भी ये receipe बनाएं सरसों के तेल में ही बनाएं फ्रेंड्स, बहुत अच्छा स्वाद आता है सरसों के तेल से। तो तेल जैसे ही गर्म हो जाए ना, हमने उस पर डाल देना है एक चुटकी राई और उस पर डालेंगे एक चुटकी साबुत जीरा। सरसों जीरा का फ़ोरन ज़रूर दे इस receipe पे।
जैसे ही सरसों जीरा हमारे चटकने लगे, हमें डाल देना है यहाँ पर दो बड़े साइज़ के प्याज, जिसे मैंने बारीक बारीक काट करके लिया है और साथ में मैंने छः से सात हरी मिर्च ली है। हरी मिर्च को मैंने बीच से कट लगाया है। हरी मिर्च ज़रूर ऐड करें, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है, चटपटा सा। अगर आप तीखा कम खाते हैं तो हरी मिर्च कम ऐड करें और बिल्कुल भी नहीं खाते हैं तो हरी मिर्च एक या दो डालें और उसे बीच से कट ना लगाएँ। उसे हमें अच्छे से मिक्स करते हुए लो फ्लेम पे प्याज, हरी मिर्च को अच्छे से भून लेना है। और आप देख सकते हैं प्याज, हरी मिर्च हमारी बहुत अच्छे से यहाँ पर भून चुकी है। ये देखिए, है ना, ट्रांसपेरेंट हो गई है। बहुत ज़्यादा इसे गोल्डन ब्राउन हमें नहीं करना है, बस हल्का सा ट्रांसपेरेंट करना है, इतना ही हमें पकाना होता है। उसी के साथ हम इस पर ऐड करेंगे दो बड़े साइज़ का टमाटर, जिसे मैंने बारीक बारीक काट लिया है। टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखें, क्योंकि ये जो हम आज receipe बना रहे हैं ना, थोड़ी सी हल्की चपचपी वाली बना रहे हैं। मतलब जो ग्रेवी होती है, बहुत ज़्यादा ग्रेवी नहीं रहेगी, थोड़ी कम रहेगी। और ये सूखी हुई मच्छी है ना, तो इसमें थोड़ी सी अलग से स्मेल आती ही है। तो टमाटर जो है ना, उसकी जो स्मेल को वो दबा देता है, मतलब उस स्मेल को बिल्कुल भी ख़त्म कर देता है, है ना। तो उसी के साथ हमने डाला नमक, हल्दी, धनिया का पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, भुना कुटा ज़ीरा और साथ ही हम डालेंगे आधा चम्मच गरम मसाला। जो हमने घर में बेसिक मसाला यूज़ करते हैं वही मसाला मैंने यहाँ पर ऐड किया है। और इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे टमाटर के साथ, क्योंकि टमाटर को हमें अभी अच्छे से पकाना है, मतलब टमाटर को पूरा अच्छे से गलाना होता है, तभी इसकी जो ग्रेवी है बहुत अच्छी बनेगी। तो हम इसी तरीके से लो फ्लेम पे चम्मच चलाते चलाते टमाटर को अच्छे से भूनते हुए हम पका लेंगे। और आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे यहाँ पर जो टमाटर है ना, बहुत अच्छे से एकदम सॉफ्ट हो गई है, एकदम गल गई है। ऐसा ही हमें टमाटर को पकाना है। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है एक बड़े ग्लास का पानी, जो कि हमें ग्रेवी के लिए यहाँ पे चाहिए। आप चाहो ग्रेवी ज़्यादा रखनी है आपको तो पानी की जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी ज़्यादा रखें। अब ये अच्छे से मिक्स कर लेते हैं इन सभी ग्रेवी को और हमें इसे उबाल लगाना है ग्रेवी को, है ना। तो हम चलिए अभी गैस की फ्लेम जो है हम बढ़ा देते हैं और बहुत अच्छे से देख सकते हैं हमारी ग्रेवी पे उबाल आ चुका है। अब हम अपने Dry Fish जो हमने प्लेट पर निकाला था, बस उसे आपको इस तरीके से ऐड कर देनी है। और बहुत ज़्यादा इसे चम्मच नहीं चलाना है, क्योंकि हमने इसे अच्छे से गर्म पानी में जब उबाल के धोया था ना, तो ऑलरेडी ये सॉफ्ट हो गई है। तो बहुत ही सावधानी बरतते हुए हमें यहाँ पे बहुत अच्छे से ग्रेवी में आपको जो Dry Fish है ना, उसे अच्छे से इस तरीके से डीप कर लेना है। लो फ्लेम पे हमें 10 मिनट तक ढक कर पकाएंगे। 10 मिनट के बाद आप देख सकते हैं बहुत ही शानदार, जैसे मैंने इसकी लिड हटाई, बहुत ही अच्छी खुशबू आई है।
और देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी लग रही है। फ्रेंड्स, आप भी एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा, सच में आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाला है। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट होती है। आप fish खाते हैं तो आपको इसकी स्वाद और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हमें इसे फिर से इसे ढककर पकाना है करीबन पाँच मिनट के लिए। तो आप पाँच मिनट के बाद देख सकते हैं बहुत अच्छे से हमारी जो ये receipe बन करके फाइनली तैयार हो गई है। मैंने गैस ऑफ कर दिया। अब चलिए अब इसे सर्व कर लेते हैं। ये देखिए, तो फ्रेंड्स, आपको आज की ये मज़ेदार Dry Fish की receipe पसंद आई हो तो प्लीज़ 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 वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। साथ ही कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये receipe कैसी लगी। और हाँ फ्रेंड्स, आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि हम आप लोगों के लिए इसी तरह की नई नई receipe लेकर आते हैं। तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस करें क्योंकि मैं रोज़ एक नई receipe लेकर आती हूँ आप लोगों के लिए। सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको आएगा। Thank you, bye bye.